वैसे तो WhatsApp हैक कर पाना थोड़ा मुश्किल है लेकिन किसी भी तरह की हैकिंग ना मुम्किन नहीं है हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताते हैं जो काफी बेसिक हैं और इन्हें कोई भी गलत इरादे से आपके खिलाफ यूज़ कर सकता है पहली चीज तो ये है कि आप जल्दी से अपने WhatsApp में जाकर ये चेक कर लें कि कोई आपका WhatsApp एकसेस तो नहीं कर रहा है ये करने के लिए WhatsApp सेटिंग में जाकर के WhatsApp वेब टेक्स्टोब पर टाप करें अगर आपने WhatsApp वेब ओपन नहीं किया है और यहाँ पर आपको लॉग इन दिख रहा है तो समझ लें आपके चैट कोई और पढ़ चुका है सबसे पहला काम आपको ये करना है कि ततकाल इसे लॉग आउट कर लें Google Play Store पर इस तरह के कई आप्स हैं जो WhatsApp के इस फीचर का फायदा उठाते हैं आपका ही कोई जानने वाला इन आप्स के जरीए आपका WhatsApp लगातार एक्सेस करेगा और आपको पता भी नहीं होगा हलाकि इसके लिए अटाकर को टागेट डिवाइस का फिजिकल एक्सेस होना चाहिए आमतोर पर भी लोग एक दूसरे को कुछ मिनिट के लिए मुबाइल देने में नहीं हिचकते हैं लेकिन चंद मिनिट्स में आपका WhatsApp कोई और देख रहा होगा इसलिए WhatsApp वेब के इस फीचर को बेहत साफधानी से यूज़ करें WhatsApp स्पाई करने का दूसरा असान तरीका ये है कि कई बार अटाकर टागेट के डिवाइस का एक्सेस लेते हैं अटाकर यहाँ पर कोई भी हो सकता है वो आपका जानने वाला भी हो सकता है गलत इरादे से आपका फोन लेकर के चैज को डारेक्ट अपने इमेल पर एक्सपोर्ट कर सकता है इसमें कुछ सेकिंड्स का ही समय लगता है WhatsApp OTP स्काम ये स्काम हाल ही में चर्चा में आया है लेकिन अटाकर इसे पहले भी इसे यूज़ करते आए हैं दरसल इस स्काम के तहट अटाकर्स खुद को इमरजन्सी में बात कर आपको फोन पर प्राप्त हुआ OTP की मांग करते हैं दरसल ये OTP आपके WhatsApp की होती है जिने वो एक्सेस करने की कोशिश कर रहे होते हैं जैसे ही आप उनके जहांसे में आ करके OTP देते हैं वैसे ही आपका अकाउंट हैक हो जाता है और अगर कुछ देर के लिए भी उन्होंने आपका WhatsApp अकाउंट हासल किया तो सभी चैट्स को अपने email ID पर export कर सकते हैं फिर इससे आपको blackmail भी कर सकते हैं इसके अलावा कुछ और भी तरीके हैं जिनसे WhatsApp हाक किये जाते हैं लेकिन वो तरीके आम तोर पर कोई hacker यूज नहीं करता है बलकि इसे काफी गंभीर हाकिंग होती है उदारण के तोर पर Israel firm NSO Group द्वारा बनाये गया कथिव spyware से high profile WhatsApp अकाउंट हाक किये जाते हैं ये टूज सभी के लिए उपलब नहीं होता है इसी तरहां के कई और तरीके हैं बहरहाल अब जानते हैं कि इनसे बचना कैसे हैं अपने फोन में WhatsApp को लॉक करके रखें इसके साथ ही WhatsApp में टू स्टेप वरिफिकेशन एनेबल कर लें इसके लावा अपने chats के backup को ध्यान से अपनी email ID में secure रखें या इसे computer में download करके delete भी कर सकते हैं हमारी दुनिया में बढ़ती हुई technology ने हमको आलसी तो बना ही दिया है पर साथ ही साथ बेपरवाह भी कर दिया है जो बहुत घलत है हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि हम जो भी technology यूज़ कर रहे हैं इसको किसी इंसान नहीं बनाया है इसका प्रयोग के साथ ही दुर्पयोग भी किया जा सकता है इसलिए हमेशा अपने विवेक से काम ले और साथ ही साथ ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें